तुम तुम लोग अंदर कैसे आए नहीं मिलना मुझे तुमसे मुनज़ा तीस चौखिदार ने रोका था लेकिन ये काम आ गई बेहन को बेहन से मिलने से कौन रोक सकता है क्यों आयो यहाँ माफिय मांगडाया आयम सॉरी बहुत जल्दी ख्याल आ गया लगता हुसे मानूर के पास मुझे देखकर आंटी घबरा गए छोड़ो आंटी को मैं आया हूँ ना तुम्हारे पास खुद खुद चलके माफिय मांगने आया हूँ तुमसे आइम सॉरी मुनज़ा और तुम्हें लगता है के माफिय मांगने से सबकुछ ठीक हो जाओगा मेरी कोई विज़त वापिस आज़ेगी मुनज़ा प्लीज बिला वज़ा में तुमाशा मत बढ़ाओ जो हो हो है उसे भूल जाओ जैसे तुम भूल गए थे तुम्हारा तो कुछ ने गया जिन्दगी तो मेरी बरबाद हुई है मुनज़ाब किस ने कहा है तुम्हारी जिन्दगी बरबाद होगी मैंने तुमसे वादा किया शादी का महनूर से शादी मेरी मजबूरी है और तुम ये बात समझती थी फिर भी तुमने उमसे दोस्ती का हाँ लेकिन मुझे अंदाजा आनी था कि तुम इतनी जल्दी बदल जाओ के कंपनी से निकालने के बाद मुलाकात तो दूर तुमने तो बात करना मुनासिब नहीं समझा और मेरे जाते ही इसके सब कुल चड़े राना शिर कर दिये एक्सक्यूस मी कि अपने जगडे मुझे मत खसीटे एक सगड़ तुम चली गई तुम चली गई तुम चली गई तुम चली गई तुम तो रखना मना ने और अगर तुम कहती हो तो निकाल दो से ताके फिर एक नए लड़की को रख लो सेकेटरी बना कर लो नजाब प्लीज प्लीज बात को मत बढ़ाओ मानूर का मसला खत्म हो जाए तो तुम जो कोगे तुम जो भी कोगे मैं वो करूगा सुरी मिस्टर आबड आनूर की तरह मैं आँखों देखि मखी नहीं निगल सकती तुम पर अब बिल्कुल भरोसा नहीं कर सकती अच्छा ठीक है मुझ भरोसा नहीं है भाबा भी तो है ना वो तुम से मिलना जाते क्यों? क्यों मिलना चाहते हैं वो मुझ से उनको इन सारी बातों का पता चल गया है वो चाते हैं कि हम बैटके बात करके इस मसले का हल निकाले गई थी मैं आंटी के पास लेकिन उन्हों ने मुझे दो टके की लगी कहा ब्लैक मेलर कहा ब्लैक मेलिंग क्या होती है वेस्ट राबिद अब मैं बताऊं कि तुम ये माफी का ड्रामा करके मुझे वो तासे नहीं कर सकते तुम्हारी और तुम्हारे मावाग की असलियत मेरे सामने आ गई है किट-किट-किटा रंग बदलते हो तुम लोग कि अपनी एक अप्नी उकात में रो तुम अपनी हथ पाहर कर रही हो अाप से बाहर तो तुम भी निकले थी अपना मतला पूरा होने के बाद मुझे कंपड़ी से बाहर निकाल-दिया और इसे रख लिया कब इसे निकाल के किसी और करक लो गे प्लेकिन मैं महनूर और के जिन्द की बरवाद नहीं हो ने दोगी. तुमने मेरे खाप जटना जूड़ किये था ना? मैं तुम्हारे खापों को आख लगा दूँगी. अपनी उकात मेरो. क्या कर रहे हो? हॉस्टल आई गए. देखने मातुझे आड़ा. तुम भी इस नाक से बच के रहना. मैं तो इसके खाननान की लड़की थी. इसने मुझे अपनी हवास का निशाना बनाया. तुम्हारा क्या हाल होगा खुद सोच लो. कौन है? कौन हो? इधर क्या कर रहे हो? बार निकलो. आ रहा हो बार रहा हो. कौन है तुम? इधर क्या कर रहा है? मैं तो अपने घर जा रहा था रास्ता बूल गया. गलती से यहां पर आगया हूँ. पागल समझता है? अवेली के अंदर क्यूं गूम रहा है? कौन है यह? क्या हो रहे? बुल बाबा यहावेली में घुतने कोशिश कर रहा था. चौर देशे. बुल बाबा यहावेली में? चौर दो मैं जानता हूँ इसको. पागल है यह दिमाग खराब है इसका. पागल है? शकल से तो नहीं लगता? वह जादा तक्तक मत करो. पीपी पे जाओ अपना. मैं बात करता हूँ इससे. जो. अगर मुझक गेर हो जाती ना, तो यह लोग तुमको गुली मार दे थे. अच्छा है ना. जान चूट जाती आपके. जख्त कदम उटाने पे मजबूर मत करो यूसफ जाई. तुमारे माबाब पे तरसाथ है. वो लोग पहले ही बहुत बड़ी चोटकाई हुए. अपना नहीं तो अपने माबाब कर ख्याल करो. बुलापे में जवान अउलाज से महरूमी वह बड़ा सब्मावत है. गुलबाव मैंन आपसे का था ना, कि मुझे एक आखरी बार मानूर से मिलने दें, प्लीज. वो अब मेरे बस में नहीं है. मालेकन ने चोटी मालेकन पर पेरे बिटा दी है. उनको शक है कि कोई चोटी मालकन को बगावत पर उक्षा रहा है. यह सिर्फ मैं जानता हूँ मैं, कि वो तुम हो. आग में मत कुदो. और नह तुम्हारे साथ साथ, चोटी मालकन भी जल कर राक हो जाएगी. लेकिन गुलबावा. जाओ इदर से. शुकर करो, कि एक बार पिर मैं तुम्हें चोटी मालकन के सबके में जिन्दा चोड रहा हूँ. जाओ. महल मनारे, लाक बना ले, महल मनारे, लाक बना ले, दिल न बसा तो क्या, इश्क दा बंदेया, फडले पल्ला. जाओ. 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 जाओ.